Welcome to Captain Agro friends. Hello guys, कैसे हो आप सभी लोग। मैं आप सभी का वेलकम करता हूं यूट्यूब चैनल CAPTAIN AGRO में। गाइस, हमारी क्लास काफी टाइम से नहीं लग पा रही है, करीबन करीबन दो तीन दिन से। इसका रीजन है मुंह में मेरे काफी ज्यादा छाले हो रहे हैं। आज भी मैं कम बोलूंगा और यहाँ पर लिखूंगा तो आप लिख लेना, नोट कर लेना, समझ लेना। समझ में नहीं आए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। गाइस, मैं आपको सिर्फ दस से पंद्रह मिनट पढ़ा पाऊंगा। अभी भी मैंने कुछ दवा डाली हुई है मुँह के अंदर, उसकी वजह से। और कल के टेस्ट की अगर हम बात करें कि संडे का टेस्ट, संडे को जो टेस्ट होता है तो उसके लिए करीबन करीबन हमारे लिए चालीस से पैंतालीस मिनट की क्लास की हमें ज़रूरत पड़ती है। अगर छालों में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट दिखता है तो कल आपके टेस्ट ले लिया जाएगा, नहीं तो फिर आपके कल भी टेस्ट नहीं होगा, आपको कम्युनिटी टैब के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। आज मैं यहाँ पर आपको मसाले वाली जो हमारी फसलें हैं, तीन फसलें आपके सिलेबस में दे रखी है, उनको मैं यहाँ पर आपको पढ़ाने वाला हूँ। मैं यहाँ पर एक फसल पढ़ाऊंगा। आज हम पढ़ेंगे Fenugreek, मेथी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। आप मेरे साथ में नोट करते हुए जरूर चलना। मेथी, Fenugreek, और मेथी को आप सब जानते हो कि मेथी को किस लिए काम में लिया जाता है। आप जैसे जो मेथी की जो हरी पत्तियां होती है तो उनको सब्जी के रूप में भी काम में लिया जाता है, पराठे मेथी से बनाए जाते हैं। इसके अलावा औषधीय मसाले के रूप में इसको काम में लिया जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसका वानस्पतिक नाम, बोटानिकल नेम क्या है। तो उसका बोटानिकल नेम है ट्राइगोनेला, नोट करना साथ में, ट्राइगोनेला फोइनम ग्रेइकम, ट्राइगोनेला फोइनम ग्रेइकम। इसको मैं हिंदी में भी लिख देता हूं, ट्राइगोनेला, ट्राइगोनेला फोइनम ग्रेइकम। याद कर लेना गाइज अभी के अभी। इसका जो बोटनिकल नेम है थोड़ा सा लंबा है, लेकिन याद हो जाएगा, दो से चार बार आप बोलोगे। एक बार मेरे साथ बोलो, ट्राइगोनेला फोइनम ग्रेइकम, इसका क्या है, वानस्पतिक नाम है। गाइज जो एक तरीके से मसाले वाली जो फसलें हैं उनसे बोटानिकल नेम आपसे पूछा जाता है और किस में आपसे पूछी जाती है, तो बिल्कुल अच्छे से बोटनिकल नेम याद कर लेना। बात करें फैमिली, इसका परिवार कौन सा है, तो इसका परिवार है लेग्यूमिनेसी। इसका परिवार कौन सा हो जाएगा, लेग्यूमिनेसी हो जाएगा, लेग्यूमिनेसी। ओरिजिन की बात करें कि इसका ओरिजिन कहां पर है, तो गाइज आप लोग बताइए फटाफट से। ऑप्शन नंबर ए आपके पास है कोरोना, ऑप्शन नंबर बी आपके पास है इंडिया, ऑप्शन नंबर सी आपके पास है यूरोप, ऑप्शन नंबर डी आपके पास है यूएसए। चलिए कमेंट कीजिए फटाफट, इसका ओरिजिन नेटिव कहाँ से है, जो मेथी है इसका उत्पत्ति स्थल आप लोगों को बताना है। तो गाइस जो मेथी का जो उत्पत्ति स्थल है वो है यूरोप। यूरोप को माना जाता है, मेडिटेरियन रीजन भी मिल जाएगा आपको कहीं किताबों के अंदर। तो आप यहाँ पर लिखो यूरोप, इसका जो उत्पत्ति स्थान है, जो ओरिजिन है मेथी का, वो क्या हो जाएगा, यूरोप हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं प्रोडक्शन की। तो उत्पादन की अगर दोस्तों मैं बात करूं, पूरे वर्ल्ड में उत्पादन और क्षेत्रफल, एरिया एंड प्रोडक्शन, तो हाईएस्ट जो प्रोडक्शन होता है वो हमारे कंट्री के अंदर होता है, इंडिया के अंदर होता है। और इंडिया में बात करें कि कौन सा स्टेट है जहां पर सर्वाधिक मेथी को उगाया जाता है, मेथी का प्रोडक्शन होता है, तो है हमारे पास राजस्थान। और बात करें कि राजस्थान में कहां पर, तो राजस्थान में नागौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। आप नोट कर सकते हो यहां पर प्रोडक्शन, प्रोडक्शन में वर्ल्ड की अगर मैं बात करूं तो इसमें तो हम लिखेंगे इंडिया, और यहां पर मैं बात करूं इंडिया की तो इंडिया के अंदर हम लिखेंगे राजस्थान, और मैं बात करूं राजस्थान की तो राजस्थान के अंदर नागौर, नागौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो ये तीनों क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपसे पूछ लिया जाता है कि मेथी को सर्वाधिक कहां पर उगाया जाता है, क्षेत्रफल हाईएस्ट किसका है, तो आपको ये बिल्कुल अच्छे से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आगे बात करें क्लाइमेट, तो क्लाइमेट की मैं यहाँ पर बात करूँ तो रबी क्रॉप है, मतलब इसके लिए कूल क्लाइमेट चाहिए। कैसा क्लाइमेट चाहिए? कूल क्लाइमेट, ठंडी जलवायु, शीतोष्ण जलवायु का पौधा है। और आप इसमें लिख सकते हो रबी सीजन, रबी। आगे हम बात करें यहाँ पर सोइल, इसके लिए उपयुक्त जो मृदा है, अच्छी जो सोइल मानी जाती है वो कौन सी है, तो लोमी सोइल है, जिसका पीएच वैल्यू कितना होना चाहिए, छह से लेकर सात होना चाहिए। कितना होना चाहिए दोस्तों? छह से लेकर सात होना चाहिए। लोमी सोइल दोमट मृदा, लोमी सोइल दोमट मृदा। और पीएच की अगर हम बात करें तो उसका पीएच वैल्यू होना चाहिए सिक्स टू सेवन। कितना होना चाहिए? सिक्स टू सेवन होना चाहिए। कड़वेपन की बात कर लेते हैं। भाई मेथी को आप लोगों ने खाया होगा, और जो मेथी है कड़वी होती है, तो कड़वी होने का क्या रीजन है, इसमें एक रसायन पाया जाता है ओलेरियो, ओलेरियोजिन। क्या पाया जाता है? ओलेरियोजिन पाया जाता है। आप नोट कर लेना यहाँ पे ओलेरियोजिन। इसकी वजह से मेथी में कड़वाहट होती है। इस पर स्टार लगा लेना, या आपसे पूछा जाता है कि मेथी में जो कड़वाहट होती है किसके कारण होती है, कौन से वर्णक के कारण होती है, तो आपका आंसर क्या होगा, ओलेरियोजिन हो जाएगा। सीड रेट की बात कर लेते हैं, बीज दर कितनी लेंगे। भाई यहाँ पर हमें जैसे बाकी क्रॉप में हमने पढ़ा था, बहुत कुछ बिल्कुल डिटेल में हमने पढ़ा था, तो उतना कुछ हमें यहाँ पर नहीं पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन आपसे पुटअप किया जाता है वो मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा, तो हमें इसमें ज़्यादा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है।
बीज दर की बात करें, सीड रेट की बात करें, तो इसके लिए जो बीज दर हम लेते हैं वो लेते हैं 20 से 25 केजी प्रति हेक्टेयर। कितनी लेते हैं? 20 से 25 केजी प्रति हेक्टेयर हमें इसकी बीज दर लेनी है। बात करें डेप्थ, कितनी डेप्थ में बुआई करनी है, तो 4 से 5 सेंटीमीटर। कितनी? 4 से 5 सेंटीमीटर में हमें इसकी बुआई करनी है। बात करें सीड ट्रीटमेंट, तो सीड ट्रीटमेंट हम करेंगे एफ I R method से। किससे करेंगे? एफ I R, fungicide, फिर इंसेक्टिसाइड, फिर राइजोबियम। सोविंग टाइम की बात करें कि हमें इसकी बुआई कब करनी है, तो उसकी बुआई हमें करनी है 15 अक्टूबर से 15 नवंबर। 15 अक्टूबर से 15 अक्टूबर टू 15 नवंबर, 15 नवंबर। गाइस हम यहाँ पर बात करें फर्टिलाइजर की, इसमें जो उर्वरक हैं कौन कौन से डालेंगे, तो उसमें एन पी के डालेंगे। कितना कितना डालेंगे? ये डालेंगे 20 40 20 केजी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से। कितना डालना है? 20 40 20 केजी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से हमें डालना है। बात कर लेते हैं वेराइटीज किस्मों की। तो गाइज इसकी जो किस्में हैं आपको दो तरीकों से याद रखनी पड़ेगी। मतलब एक तो वो किस्में हैं जिनको एक तरीके से दानों के लिए उगाया जाता है, जिनसे दाना प्राप्त किया जाता है, और एक वेराइटीज हैं जिनको वेजिटेबल के लिए उगाया जाता है, मतलब पत्तियां तोड़ी जाती है, जिनसे पराठे बनाए जाते हैं। तो आप लोगों ने दोनों देखा होगा, मेथी के पराठे भी आप लोगों ने खाए होंगे। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि किस किस ने मेथी के पराठे खाए हैं और किस किस ने नहीं खाए हैं। काफ़ी टेस्टी होते हैं। तो यहाँ पर हम फिलहाल बात कर लेते हैं किस्मों की। सबसे पहले मैं बात करूंगा जिनको दाने के लिए उगाया जाता है। तो दाने के लिए जो उगाई जाती है किस्में, वो सबसे जो फेमस, जो पॉपुलर जो किस्म है जो आपके एग्जाम में पूछी जाती है, वो है राजेंद्र क्रांति। कौन सी क्रांति है? राजेंद्र क्रांति। और एक क्वेश्चन आपके आया था एजी सुपरवाइजर 2012 में जो पेपर हुआ था, उसमें आपसे क्वेश्चन पुटअप किया गया है, स्टार लगा लेना राजेंद्र क्रांति। इसके अलावा हम यहाँ पर बात करें और वेराइटीज, तो को वन है, को वन, को वन है, आर नोट करते हुए चलना गाइस, को one, R M T, R M T one है, आर एम टी वन को प्रभाव भी बोला जाता है, और आर एम टी एक सौ तैंतालीस है, R M T, R M T एक सौ तैंतालीस, आर एम टी वन, को वन, राजेंद्र क्रांति। ये आपकी कुछ पॉपुलर वेराइटीज़ है जो काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपसे क्वेश्चन यहाँ से पुटअप किया जाता है। बात कर लेते हैं हम यहाँ पर वेजिटेबल के लिए, पत्तियों के लिए, सब्जी के लिए जिनको उगाया जाता है, तो वो किस्में हमारे पास आती है। तो किस्म हमारे पास है यहाँ पर कसूरी मेथी, कसूरी मेथी, कसूरी मेथी जो किस्म है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। इसके अलावा पंत रागिनी, कौन सी है? पंत रागिनी है, पंत रागिनी। तो ये जो दो किस्में हैं, ये दोनों किस्में इनको सब्जियों के लिए, पत्तियों के लिए, पराठे बनाने के लिए, सब्जियां बनाने के लिए इनको उगाया जाता है। तो गाइज ये किस्में हैं, आप लोगों को याद करनी है, ज़्यादा किस्में नहीं है, नॉर्मल जो वेराइटीज़ है आपको आसानी से याद हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, आगे हम बात कर लेते हैं डिजीज़ की, कि इसके अंदर रोग कौन कौन से लगते हैं। तो इसके अंदर तीन रोग है जो काफ़ी ज़्यादा लगते हैं। एक तो है पाउडरी मिल्ड्यू, एक है डाउनी मिल्ड्यू और एक है जड़ गलन, डंपिंग ऑफ। तो तीनों डिजीज आपको याद रखनी है, मेरे साथ में लिखना है यहाँ पर। सबसे पहला आता है पाउडरी मिल्ड्यू, पाउडरी मिल्ड्यू। जो पाउडरी मिल्ड्यू है इसका जो रोग कारक है वो है हमारे पास यहाँ पर इरिसाइपी पोलीगोनी, इरिसाइपी, इरिसाइपी पोलीगोनी, इस कवक के द्वारा ये रोग होता है। और बात करें कंट्रोल के लिए, तो कंट्रोल के लिए हमें क्या लेना है, कंट्रोल के लिए केराथेन लेना है। क्या लेना है, केराथेन। ये पहला रोग हो गया। दूसरा रोग आता है डाउनी मिल्ड्यू, डाउनी मिल्ड्यू, इसको चाचिया रोग बोलते हैं हिंदी में, डाउनी मिल्ड्यू। और जो डाउनी मिल्ड्यू है ये रोग होता है पेरेनोस्पोरा ट्राइगोनिली। किससे होता है, पेरेनोस्पोरा ट्राइगोनिली, आप नोट कर लेना। बात कर लेते हैं हम इसके कंट्रोल की, किसका कंट्रोल किससे करेंगे, तो कंट्रोल करेंगे मैनकोजेब से। किससे करेंगे, मैनकोजेब। इसके अलावा जड़ गलन, डंपिंग ऑफ जड़ गलन, इसमें जड़ें गल जाती है। और ये रोग जो होता है राइजोक्टोनिया स्पीसीज के द्वारा होता है। कंट्रोल के लिए हम बाविस्टीन का स्प्रे कर सकते हैं। राइजोक्टोनिया लिख लेना और कंट्रोल के लिए लिख लेना बाविस्टीन। क्या लिखोगे, बाविस्टीन। बात करें इंसेक्ट की कि जो इंसेक्ट है इसमें कौन सा इंसेक्ट लगता है, तो उसमें एफिड लगता है। क्या लगता है, एफिड, मच्छर। और मच्छर मतलब काफ़ी ज़्यादा मेथी के अंदर लगता है। जो मेथी की जो पत्तियां जब निकलती है, फ्लावर स्टेज होती है, तब वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एफिड मच्छर आने लग जाते हैं, ठीक है। तो इस इंसेक्ट के लिए आप मतलब कंट्रोल के लिए डाइमेथोएट ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं, एफिड के लिए एफिड लिखना इसमें एफिड, और कंट्रोल, कंट्रोल में लिखना डाइमेथोएट, डाइमेथोएट। हम बात करें उपज की कि इससे यील्ड उपज हमें कितनी प्राप्त होगी, तो इससे हमें उपज प्राप्त होगी 10 से 15 क्विंटल। कितनी प्राप्त होगी, 10 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टेयर हमें उपज प्राप्त होगी। गाइज आई होप आप लोगों को ये पूरा वीडियो लेक्चर बिल्कुल अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। एक बार चलिए वापस से समझा देता हूं और बता देता हूं कि कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से याद रखने हैं। ज़्यादा कुछ नहीं है, बस 5 से 10 मिनट लगेंगे इसको आप एक बार पढ़ने में, अच्छे से आप इसको याद कर सकते हो। 4-5 बार पढ़ना आपको बिल्कुल अच्छे से याद हो जाएगा। Fenugreek मेथी, और यह एक स्पाइसी क्रॉप है, मतलब मसाले वाली फसल है।
Botanical name Trigonella foenum graecum इसका क्या हो जाएगा, Botanical नेम हो जाएगा। फैमिली परिवार लेग्यूमिनेसी या फेबेसी। ओरिजिन है इसका यूरोप। प्रोडक्शन हाईएस्ट वर्ल्ड में इंडिया के अंदर होता है। इंडिया के अंदर राजस्थान में, राजस्थान में करीबन करीबन 80 परसेंट होता है। कितना होता है? 80 परसेंट। और यहाँ पर बात करें राजस्थान, तो राजस्थान में नागौर के अंदर होता है। क्लाइमेट कूल क्लाइमेट चाहिए, शीतोष्ण जलवायु का पादप है, रबी क्रॉप, रबी सीजन का पादप है। सोइल लोमी सोइल चाहिए, पीएच होना चाहिए छह से लेकर सात होना चाहिए। कड़वापन ओलियोरियोजिन के कारण इसमें क्या होता है, कड़वापन होता है। सीड रेट 20 से 25 केजी प्रति हेक्टेयर लेंगे। डेप्थ 4 से 5 सेंटीमीटर डेप्थ में हम इसकी क्या करेंगे, बुआई करेंगे। बीजोपचार एफआईआर तकनीक से करेंगे। सोविंग टाइम 15 अक्टूबर से 15 नवंबर। फर्टिलाइजर 20-40 केजी प्रति हेक्टेयर एनपीके हमें डालना है। किसमें राजेंद्र क्रांति पे अच्छे से याद रखना है, एजी सुपरवाइजर 2012 में पूछा गया है। को वन है, आर एम टी वन है, आर एम टी एक सौ तैंतालीस है। और लीफ के लिए इसके लिए आपको याद रखना है, सब्जी के लिए कसूरी मेथी याद रखना है और पंतरागिनी आपको याद रखना है। इनके बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा, तो आप एक तो वेराइटीज पर फोकस करें और Botanical नेम पे आप फोकस करें। इसके अलावा जो प्रोडक्शन मैंने आपको बताया, प्रोडक्शन पर फोकस करें। यहाँ पर डिजीज है तीन, पाउडरी मिल्ड्यू है, डाउनी मिल्ड्यू है और हमारे पास जड़ गलन डंपिंग ऑफ है। तीनों रोग आपको याद रखने हैं। इंसेक्ट में आपको एफिड याद रखना है, कंट्रोल के लिए डाइमेथोएट ले सकते हो। उपज होगी 10 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। तो गाइज आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से समझ में आया हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, वीडियो को लाइक जरूर करें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। गाइज कल की हम बात कर लेते हैं कि संडे को जो टेस्ट है, भाई हर संडे को हमारा टेस्ट होता है, तो इस बार होगा या नहीं होगा। गाइज छाले काफ़ी ज़्यादा आए मुंह में, मुंह के अंदर। अगर ये जैसे ठीक हो जाते हैं, मतलब अभी मैंने दवा डाली हुई है और मैं बोल पा रहा हूँ, तो उस दवा का असर पाँच से दस मिनट तक होता है, उसके बाद नहीं होता है। तो हमारे टेस्ट के लिए करीबन करीबन 40 से 50 मिनट हमें चाहिए, और अगर थोड़ा इंप्रूवमेंट दिखता है तो आपका टेस्ट होगा, बाकी आपको कम्युनिटी टैब के माध्यम से बता दिया जाएगा। नहीं तो फिर आपका टेस्ट जैसे ही संडे के बाद कोई भी डे होता है, जैसे मंडे ट्यूसडे को आपका टेस्ट ले लिया जाएगा। तो गाइज आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। गाइज आप मेरे Instagram पेज को फॉलो जरूर करें, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इसके अलावा जो मेरा दूसरा चैनल है Loveprakash Gome में, Loveprakash Gome में जैसे आप सर्च करोगे आपको मिल जाएगा, या फिर आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। गाइज आप इसको सब्सक्राइब जरूर करें और बिल्कुल अधिक से अधिक शेयर जरूर करें, यहाँ पर भी आपको बहुत कुछ मिलता रहेगा। गाइज हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय जवान जय किसान। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय जवान जय किसान, जय हिंद।